नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूँ सुरेश मनचंदा और आप देख रहे हैं प्याज के निर्यात पर भ्रम जाल। जी हाँ जी हाँ, प्याज के निर्यात को लेकर के इस समय पर जो भ्रमजाल चारों तरफ फैला हुआ है, जो एक असमंजस की स्थिति है कि एक्सपोर्ट खुला नहीं खुला, वायरल हुए वीडियोस पिछले रविवार को मार्केट टाइम्स टीवी ने भी चलाया कि एक्सपोर्ट खुल गया, और उसके बाद बाजार के अंदर में कारोबारियों ने ये एक और र्यूमर को फैलाया कि सरकार ने निर्यात नहीं खोला है। लेकिन मैं आपको बता दूँ, सरकार ने निर्यात की इजाजत दी है, आंशिक तौर के ऊपर पे इजाजत दी है, इसमें कहीं कोई दोहराई नहीं है। चार देशों को प्याज निर्यात होगा, क्योंकि उन चार देशों ने भारत सरकार से निवेदन किया था कि प्याज के निर्यात को खोला जाए, और उसी बात को पुख्ता करने के लिए यह वीडियो आपके सामने। प्याज पर जो निर्यात खोला गया है वो चौवन हजार सात सौ साठ मीट्रिक टन का निर्यात होगा। 31 मार्च से पहले पहले निर्यात करना है, और ये सरकार टू सरकार की डील नहीं है, ये प्राइवेट जो ट्रेडर्स हैं, जो प्राइवेट जो कारोबारी हैं, वो इस निर्यात को कर सकते हैं। आपको बता दें कि जो 8 दिसंबर को नोटिफिकेशन आई थी सरकार की प्याज के निर्यात पर बैन की, उसके बाद इस समय पर महाराष्ट्र के अंदर और संसद के अंदर में प्याज निर्यात बैन का एक मुद्दा उठा था, और उसके बाद तुरंत बाद सरकार ने यह फैसला भी लिया, क्योंकि दूसरे देशों से इसको लेकर के काफी सरकार के ऊपर पे अप्रोच किया जा रहा था कि उनको प्याज चाहिए और भारत उसकी सप्लाई करे। तो मैं आपको बता दूँ ये खबर कहां से आई है अब और इसकी तफ्तीश किसने करी है। तो आपके उपभोक्ता मामलों के जो सचिव हैं रोहित कुमार सिंह, रोहित कुमार सिंह जी ने पीटीआई को एक साक्षात्कार दिया इस भ्रमजाल जो जो फैला हुआ भ्रमजाल था उसकी क्लैरिटी के लिए कि प्याज के निर्यात की अनुमति दी गई है, चार देशों को प्याज जाएगा, चौवन हजार सात सौ साठ मीट्रिक टन प्याज का निर्यात होगा और 31 मार्च तक निर्यात करना है, और यह निर्यात प्राइवेट कारोबारी ही करेंगे। यह मैं फिर से आपको बता रहा हूं कि यह प्याज का जो निर्यात है यह प्राइवेट कारोबारी ही करेंगे। इसमें पचास हजार टन जो प्याज है वो बांग्लादेश को जाएगा, 1200 टन यानी कि 1200 टन मॉरिशस को जाएगा। बहरीन को 3000 मीट्रिक टन प्याज के जाने की अनुमति दी गई है और 560 मीट्रिक टन भूटान को जाएगा। तो आपको बता दूं कि इस साल जो प्याज का उत्पादन है उसके भी घटने की यहां पर उम्मीद जताई जा रही है और प्याज का उत्पादन यहां पर कम हो सकता है। महाराष्ट्र के अंदर जो प्याज को लेकर के जो एरिया है उसमें हमने कमी आते हुए देखी है, जिसकी वजह से महाराष्ट्र के अंदर प्याज के उत्पादन में कमी दर्ज की जा रही है रबी की फसल में। और तकरीबन तकरीबन प्याज का जो रबी सीजन के अंदर जो 2023 का जो रबी सीजन है उसका जो उत्पादन है वो 227 लाख टन का अनुमान लगाया गया है। और इसको हालांकि आगे के लिए खपत के लिए भंडारित भी किया जाता है, तो सरकार यहां पर उसके बफर स्टॉक को मेंटेन भी करना चाहती है। और इसके साथ साथ में जो आने वाले दिनों में प्रमुख जो उत्पादक राज्य हैं प्याज के, वहां पे महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, गुजरात हो गया, तो ये जो तीन मुख्य राज्य हैं यहां पर भी उत्पादन के अंदर में कमी दर्ज की जा रही है, जिससे प्याज का उत्पादन कम हो सकता है। इसीलिए एहतियातन सरकार सभी पैरामीटर्स को देखते हुए धीरे धीरे एक्सपोर्ट की अनुमति दे रही है, जिसके अंतर्गत पहला ये जो कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है, ये जो पहली अनुमति दी गई है, इसको रिव्यू करने के बाद में फिर आगे और अनुमति मिलने की भी संभावनाएं हो सकती हैं। ऐसी जो मार्केट टाइम्स टीवी के पास रिपोर्ट है। पिछले साल के मुकाबले अगर हम दिसंबर तक का आंकड़ा देखें तो पिछले साल के मुकाबले दिसंबर तक के आंकड़े ये बताते हैं कि पिछले साल के मुकाबले प्याज का निर्यात 2023-24 के अंदर दिसंबर तक भी काफी कम हुआ था। वैल्यू वाइज अच्छा था, लेकिन क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में इस समय पर प्याज की किल्लत थी, जिसको देखते हुए सरकार को यह आशंका थी कि एक बार फिर यहां देश के अंदर में प्याज की कीमतें इजाफा ले सकती हैं। एहतियातन तौर के ऊपर पे 8 दिसंबर को सरकार ने इसको प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन आंशिक तौर के ऊपर इसमें अनुमति दी गई है। एक बार फिर मैं आपको इस बात को कोट कर रहा हूं कि चौवन हजार सात सौ साठ मीट्रिक टन प्याज की अनुमति दे दी गई है और ये बात उपभोक्ता मामलों के सचिव खुद बता रहे हैं। तो आप ये देख करके चलिए कि अब आपको प्याज को रोकना है या निकालना है। दूसरी बात, प्याज की कीमतों के अंदर उसके बाद हमने इजाफा आते हुए देखा है और ये तेजी, हल्की तेजी बढ़त कंटिन्यूएशन के अंदर प्याज की कीमतों के लिए बनी रह सकती है और प्याज किसानों को थोड़ा फायदा दे सकता है। आप कहीं मत जाइए, आप देखते रहिए मार्केट टाइम्स टीवी।